इधर राज्यपाल से मिलने नीतीश कुमार राजभवन जाएंगे, लेकिन उससे पहले भाजपा के सारे मंत्री और उप मुख्यमंत्री राजभवन जाकर इस्तीफा दे देंगे। मतलब ये कि अब सब कुछ क्लियर हो चुका है और बिहार की सरकार अब बदलने वाली है। गिरना हम इसीलिए नहीं कह रहे हैं क्योंकि गिर नहीं रही है। भाजपा ने यह सोचा कि फजीहत हो उससे पहले हम खुद ही जाकर इस्तीफा दे देते हैं, और उसके बाद अब यह तय हुआ है कि डेढ़ बजे के आसपास जाकर भाजपा के सारे मंत्री और भाजपा के दोनों उप मुख्यमंत्री अपना इस्तीफा सौंप देंगे। और राज्यपाल ने दो बजे नीतीश कुमार को मिलने का समय दिया है और दो बजे नीतीश कुमार जाकर नई सरकार बनाने का पेशकश करेंगे और राज्यपाल को इस बात का मतलब उनको बताएंगे कि भाजपा के सारे मंत्रियों को और दो उप मुख्यमंत्रियों को बर्खास्त कर दी जाए। और उसके बाद शुरू होगा बिहार में एक नया दौर, जिस दौर के मालिक असलियत में तो होंगे तेजस्वी यादव। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? हम इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि देखिए नीतीश कुमार ने दो हज़ार बीस में खुद कहा था वोट मांगते वक्त पूर्णिया में कि देखिए ये मेरा आखिरी मौका है, अगली बार हम नहीं आएंगे। और इसके बाद आप ये समझ लीजिए कि तेजस्वी यादव जब डिप्टी सीएम बनाए जा रहे हैं तो दो हज़ार पच्चीस में बिहार के मालिक होंगे तेजस्वी यादव और उस वक्त वही चेहरा होंगे और उन्हीं के चेहरे पर विधानसभा का चुनाव लड़ा जाएगा। लेकिन बड़ी खबर यह है कि भाजपा के सारे मंत्री और उप मुख्यमंत्री खुद ही राजभवन जाकर इस्तीफा दे देंगे, क्योंकि वो लोग समझ गए हैं कि अब नीतीश कुमार रुकने वाले नहीं हैं। उनको मनाने का भी बहुत प्रयास हुआ, लेकिन अब ये बात एकदम क्लियर हो चुकी है कि नीतीश कुमार मानने वाले नहीं हैं। उन्होंने ये फैसला ले लिया है कि हमको इस सरकार में नहीं रहना है, हमको सरकार बदलनी है। और इसी बात को लेकर अब भाजपा के सारे मंत्री मीटिंग के बाद अब इस फैसले पर पहुंचे हैं कि वो जाएंगे राजभवन और अपना इस्तीफा राज्यपाल महोदय को सौंप देंगे। और उसके बाद नीतीश कुमार ने नीतीश कुमार मिलने जाएंगे राज्यपाल से, और राज्यपाल महोदय ने नीतीश कुमार को दो बजे मिलने का समय दिया है। और कहा जा रहा है कि महागठबंधन में जितनी भी पार्टियां शामिल हैं उन्होंने एक साथ एक सुर में कहा है कि हमारे नेता नीतीश कुमार हैं और नीतीश कुमार ही बिहार के मुख्यमंत्री रहेंगे। मतलब ये कि दो हज़ार तेरह में नीतीश कुमार ने नरेंद्र मोदी के नाम पर पाला बदला था, मतलब कहा था कि हम मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे। दो हज़ार पंद्रह में जीतन राम मांझी को हटाकर वो खुद मुख्यमंत्री बन जाते हैं। दो हज़ार सत्रह में वो आरजेडी को छोड़ते हैं और कहते हैं कि जीरो टॉलरेंस की नीति मेरी है। उसके बाद अब दो हज़ार बाईस है, दो हज़ार सत्रह के सावन महीने में यही हुआ था जो आज से आज पांच साल पहले जो हुआ था, पांच साल के बाद अब उसी को रिपीट किया जा रहा है। और आज नीतीश कुमार जब राज्यपाल से मिलेंगे और उसके बाद जब ये पेशकश करेंगे कि हमको सरकार बनानी है, सरकार बदलनी है, तब पांच साल पहले जो सावन में हुआ था, पांच साल बाद अब सावन में वही रिपीट होगा। और जिस बात का इंतजार आरजेडी के सारे फैंस को था, यानी कि तेजस्वी यादव अब मुख्यमंत्री की कुर्सी पर विराजमान हो जाएंगे और तेजस्वी यादव अब मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री बन जाएंगे। लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि तेजस्वी यादव के खाते में गृह विभाग जा सकता है, तेज प्रताप यादव को भी सरकार में बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी। लेकिन बड़ी खबर यही है कि भाजपा ने अपनी फजीहत कराने से खुद ही बचा ली है अपने आप को, और भाजपा के सारे मंत्री और दोनों उप मुख्यमंत्री राजभवन जाएंगे।
राजभवन जाकर राज्यपाल महोदय को वो लोग अपना इस्तीफा सौंपेंगे और इस्तीफा को सौंपने के बाद नीतीश कुमार मिलेंगे राज्यपाल महोदय से, क्योंकि खबर यह है कि डेढ़ बजे ही भाजपा के सारे मंत्री जाएंगे मिलने और दो बजे नीतीश कुमार राज्यपाल से मिलेंगे और वो कहेंगे कि हमको सरकार बदलना है और सरकार बदलकर तेजस्वी यादव महागठबंधन के साथ मिलकर नीतीश कुमार नई सरकार का गठन करेंगे, जिसमें डिप्टी सीएम बनेंगे तेजस्वी यादव, नीति-, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री ही रहेंगे, लेकिन जो गृह विभाग है वो तेजस्वी यादव को मिल सकता है। मतलब ये कि जो खेला होने की बात लगातार मीडिया में चल रही थी, अब लगता है कि अब वो सच सामने आ गया है और खेला हो चुका है। नीतीश कुमार मुख्यमंत्री तो बने रहेंगे, लेकिन भाजपा की हिस्सेदारी अब सरकार से खत्म हो जाएगी। बहरहाल आपको पल पल का अपडेट हम दे रहे हैं, जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा आपको हम इतला करेंगे। बाकी आप जनता जंक्शन देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।